हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricket11 master. तो अभी हम बात करने वाले हैं फैन कोड ECS T10 Cartama में होने वाले आज के पहले और दूसरे मुकाबले की। दो जो स्टार्टिंग के मुकाबले सेम टीम्स के बीच में होने वाले हैं। अगर आप देखोगे तो GRD और मैड्रिड CC। अब आप ये सोच रहे होगे कि यहाँ के प्लेयर्स खेले कब थे, कब आए हैं ECS में, क्या ये पहला पहला मुकाबला है? देखो, कई सारे प्लेयर्स का पहला मुकाबला नहीं है। मैड्रिड CC पहले भी खेल चुकी है। एक स्पेन T10 हुआ करता था 2020 में, एक ना रीजनल T10 हुआ था स्पेन में, जो Dream11 पर आया भी था, जो मैंने कवर भी करा था। 2020 की बात है, जनवरी फरवरी में मुकाबले हुए थे, करीब करीब 10-12 मुकाबले हुए थे, ज़्यादा मुकाबले हुए नहीं थे। तो वहाँ पर आपको ना कुछ प्लेयर्स खेलते हुए दिखे थे और ये वही वाला क्लब है, वही वापस आया है। तो वहाँ से भी मैं आपके लिए stats लेकर आया हूँ। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में मैं आपको कमेंट सेक्शन में भी लिंक दे दूंगा Telegram Channel का। पहला और दूसरा मुकाबला है टूर्नामेंट का, खेला जाएगा 2 बजे और 4 बजे काटेमा ओवल में खेला जाएगा, ग्रेनेड CC और मैड्रिड CC के बीच में। फैन कोड पर आप इस मैच को लाइव देख सकते हो। वेदर रिपोर्ट की अगर आप बात करो, 18 डिग्री सेल्सियस आपके पास टेम्परेचर है, 60% ह्यूमिडिटी है, 11 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आपको विंड चलती हुई दिखेगी, पर रेन के चांसेस बिल्कुल भी नहीं है। जैसे आपको पिछला वाला ECS tournament देखने को मिला कि भैया 5-5 ओवर के मुकाबले हो गए, वैसा आपको यहाँ पर कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। pitch report की अगर आप बात करो तो अभी के लिए बैलेंस ट्रैक है, ज़्यादा कुछ आपको देखने को मिलेगा नहीं। बैट्समैन और बॉलर्स दोनों को असिस्ट करने वाली है और आपने देखा भी है कि भैया बैट्समैन के लिए पिच थोड़ी ज़्यादा आसान है यहाँ पर काटेमा ओवल की, क्योंकि बाउंड्रीज छोटी हैं। तो बाउंड्रीज छोटी हैं, उस वजह से अगर आप देखोगे तो आपके लिए बढ़िया परफॉर्मेंस कर कर देकर जाती है ये पिच। अब यहाँ पर प्रीव्यू की अगर हम बात करें तो दोनों मुकाबलों में दोनों क्लब्स के पास अभी के लिए पहला पहला मुकाबला और दोनों क्लब्स के पास कई सारे बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स हैं। जैसे अगर आप देखो ग्रेनेडा के पास आंड्रियन है, फिर उसके टॉड डेवी हैं, जॉश हैं आपके पास, विवान किंगमा आपके पास हैं। उसके बाद अगर आप देखोगे तो विवान किंगमा कहाँ का प्लेयर है वो अगर मैं आपको बताऊं तो ये यहाँ पर हाँ नीदरलैंड का प्लेयर है। बढ़िया परफॉर्मेंस कर कर आया था अभी के लिए क्लब क्रिकेट में, और ECS जो भी इसने खेला है वहाँ पर भी बढ़िया परफॉर्म कर कर आया था। तो उस हिसाब से देखना कि विवान किंगमा को आप ट्राई कर सकते हो। मैंने अभी के लिए कैप्टनसी भी इसी को ही दे रखी है। मैड्रिड CC की अगर आप बात करो, जॉन वुडवार्ड आपके पास है, उसके बाद मार्कस हैरी, ये प्लेयर पिछले मतलब 2020 में भी खेला था ये वाला प्लेयर स्पेन रीजनल T10 में, वहाँ पर इसकी परफॉर्मेंस इतनी कुछ खास रही नहीं थी, बट स्टिल आप ट्राई कर सकते हो, एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हमारे लिए है। फिर उसके बाद रहील शफीक आपके पास है, Raheel Shafiq is also a good pick. Raheel Shafiq की सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है अभी के लिए, और ये बैटिंग बॉलिंग दोनों करता है।
Grenade CC wicket keeping section में आपके Richie Abbott, right hand batsman, right arm medium fast bowler, 11 matches में 292 रन, विकेट 7। 5 मैचेस में रन अगर आप देखो 107, एवरेज जो है वो 21 की है, strike rate 118, highest score 69, 50 एक बार क्रॉस करा है, ओवर 12, विकेट 2। सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है बट मेरे हिसाब से ज़्यादा होनी चाहिए थी, मैंने अभी के लिए अपनी टीम में रखा है। गैरी ओब्राइन की अगर हम बात करें, right hand batsman, right arm medium fast bowler, ODD में 6 मैचेस खेले, 18 रन करें, ओवर 8 और विकेट 1। तो ये चीज़ ध्यान रखना कि ये प्लेयर आपको सिर्फ और सिर्फ वनडे खेल कर देकर गया है और ज़्यादा मुकाबले खेल कर देकर गया नहीं है, T20 भी नहीं खेले हैं इसने। फिलिप की अगर आप बात करो, right hand batsman, right arm medium fast bowler, selection ज़्यादा है इसीलिए मैंने इस प्लेयर को पिक करा है क्योंकि बैटिंग सेक्शन में मुझे दो ही बढ़िया प्लेयर्स दिख रहे हैं, वो मैं आपको बता दूंगा कौन कौन से प्लेयर्स हैं। इस टीम में से तो कोई भी नहीं है, सामने वाली टीम में से हैं। अब प्लेयर आपको लेना पड़ेगा तो आप मतलब 3 पूरे करने पड़ेंगे बैटिंग सेक्शन में, तो उस हिसाब से आप फिलिप को ले लो या नहीं तो माइक एप्स को ले लो। अभी के लिए दोनों में से किसी को भी ले सकते हैं। प्लेइंग 11 के बाद देखेंगे कौन से प्लेयर खेल रहे हैं कौन से प्लेयर नहीं। यहाँ पर अगर आप देखो T20 में सिर्फ और सिर्फ 5 मैचेस में 14 ही रन करें, इसीलिए मैंने इस प्लेयर को रखा नहीं था। बाकी बचे हुए रन जिसने ODD में करे हैं और वो भी 5 मुकाबलों में करे हैं, तो वो चीज़ ध्यान रखना कि इतनी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं है इस प्लेयर की T20 में। Mike Epps, right hand batsman, right arm medium fast bowler, 8 matches खेले हैं टोटली, 79 रन और विकेट 1। T20 में 3 मैचेस खेले हैं, रन अगर आप देखो 18, हाईएस्ट स्कोर 11, ओवर 2, विकेट 0। तो परफॉर्मेंस T20 में इसकी इतनी खास रही नहीं है। 3 मैचेस में मतलब 6 की रन रेट, 6 की एवरेज के साथ रन कर रखे हैं। उसके बाद गैरी रेंडाल आपके पास है, right hand batsman, right arm medium fast bowler, 6 matches में 7 रन। T20 में 3 मैचेस में बैटिंग है, उसमें 5 ही रन करें। हशीम खान की अगर आप बात करो, right hand batsman, right arm medium fast bowler, 4 matches में रन 3, हाईएस्ट स्कोर 2। अब जो वाइट हेड जैसे मैंने आपको बताया, ये प्लेयर आपके लिए कौन है, ये यंगस्टर है, बढ़िया यंगस्टर है, नाम इसका बहुत है। मतलब मैंने भी अभी के लिए न्यूज़ व्यूज़ जो देखी थी उसमें अगर आप देखो तो जो का नाम बहुत ज़्यादा आ रहा है। उस नाम के हिसाब से अगर आप रखना चाहते हो तो जो को रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें से एक प्लेयर आपको रखना ही पड़ेगा, या तो जो रख लो, अगर देखेंगे कौन सा खेलता है वैसे, या तो जो रख लो या तो फिलिप रख लो। अगर दोनों खेल जाते हैं तो फिर मैं फिलिप को ज़्यादा प्रेफरेंस दूंगा क्योंकि उसके stats भी हैं हमारे पास, जो कि stats नहीं है। तो जो अगर आप रखोगे तो फिर ग्रैंड लीग में पिक करना। एंड्रन रैली की अगर हम बात करें, right hand batsman, right arm off spin bowler. अब ऑलराउंडिंग सेक्शन में ना मुझे दो बढ़िया प्लेयर्स लगे हैं, वो मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से, उस हिसाब से आप दोनों में से किसी एक या दोनों को रख सकते हो। 11 मैचेस में रन अगर आप देखो 146, विकेट 12, 5 मैचेस में 58 run, average 19, strike rate 63, highest score 23, over 16 और विकेट 6। परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बढ़िया रही है इस प्लेयर की। रन्स करे हैं 19 की एवरेज के साथ और ओवर्स जो कर रखे हैं वो 16 में 6 विकेट। तो एक बहुत ऑब्वियस सी पिक है कि आप इस प्लेयर को पक्का पिक करोगे और स्पिनर है आपके लिए तो आराम से पिक कर सकते हो। ये तो ऑब्वियस सी चॉइस है कि मैं रखूंगा ही रखूंगा। फिर उसका जमशेद उर रहमान, ODD खेले हैं 3 मैचेस में, रन 1, ओवर 3 और विकेट 1। तो कंसिस्टेंसी से बॉलिंग नहीं करवाई है, कंसिस्टेंसी से रन भी नहीं करे हैं, आप ड्रॉप कर सकते हो। एंड्रू एपलिन की अगर आप बात करो, right hand batsman, right hand medium fast bowler, 10 matches में रन अगर आप देखो 104, विकेट 3, 6 मैचेस में रन 37, एवरेज 6 की है, ये T20 में करें हैं, ओवर 4 और विकेट 1। अब रखने को आप एंड्रू को भी रख सकते हो क्योंकि इसने भी कुछ रन्स करे हैं, विकेट भी आपको लाकर देकर गया है, बट 6 मैचेस में सिर्फ और सिर्फ 4 ओवर और 4 मैचेस में 7 ओवर में 4 विकेट। तो इस हिसाब से मैंने सैम पाइपर को दूसरा प्लेयर रखा था कि भैया इसमें से मतलब या तो एंड्रन रिले यानी तो सैम पाइपर यानी तो दोनों प्लेयर्स, ठीक है। ग्रैंड लीग में आप यहाँ पर एंड्रू एपलिन को आराम से पिक कर सकते हो। अभी के लिए सैम पाइपर को मुझे ड्रॉप करना पड़ा क्योंकि मुझे आज शफीक को रखना था अपनी टीम में, इसीलिए आप अगर ट्राई करना चाहते हो, अगर ये प्लेयर खेलता है तो ट्राई कर सकते हो क्योंकि ये बॉलिंग जरूर करवा कर देकर जाएगा। 4 मैचेस में 7 ओवर करवाए हैं, विकेट 4 चटकाई हैं। क्रिस ब्राउन की अगर हम बात करें, right hand batsman, right hand medium fast bowler, 4 matches में run 14, average 7, strike rate 43, over 3, wicket 1। James Davis की अगर हम बात करें, right hand batsman, right hand medium fast bowler, एक मैच में रन 18। तो ये चीज़ ध्यान रखो कि परफॉर्मेंस इस प्लेयर की इतनी ज़्यादा बढ़िया नहीं रही है, बट स्टिल एक मैच में 18 रन करें और उस हिसाब से अगर आप देखोगे जैसा पूरा का पूरा ऊपर से स्टैट्स देख कर आए हो तो इसकी एवरेज बन जाती है 18 की। तो 18 की एवरेज बहुत बढ़िया है, जेम्स डेविस आप रख सकते हो, एक ही मैच खेला हुआ है, उस हिसाब से अगर आप देखोगे एक मैच में सिर्फ और सिर्फ 18 रन तो आप सोचोगे कि ना रखें, बट स्टिल आपके लिए एक बहुत बढ़िया पिक होने वाला है। उसके बाद अगर हम बात करें विवान किंगमा आपके पास है, Kingma is a good pick, आपको नीदरलैंड के लिए खेल कर देकर गया है। T10 7 matches खेले हैं 2020 में, 80 रन करें हैं, हाईएस्ट स्कोर 21, एवरेज 20 का है, ओवर 10 और विकेट 3। 2021 में T10 में 18 मैचेस में रन 10 ही करे हैं, बट ओवर 30 करवाए हैं और उसमें विकेट 14, 3 विकेट हॉल एक बार। तो एक बहुत बढ़िया बहुत खास प्लेयर है, आराम से ट्राई कर सकते हो। जॉश की अगर हम बात करें, right hand batsman, right hand medium fast bowler, 8 matches में 138 रन और विकेट 3, और रन इसने बहुत बढ़िया कर रखे हैं, ओवर नहीं करवाए हैं, बट एज अ बैट्समैन आप इसे ट्राई कर सकते हो। मैंने भी एज अ बैट्समैन इसे ट्राई करा है अभी के लिए। फिर उसके बाद अगर आप देखो Stuart Ross, right hand batsman, right hand medium fast bowler, ODD में 2 मैचेस में रन 12, ओवर 11 और wicket 1। Paul Fletcher, right hand batsman, right arm slow bowler, आपके लिए T10 खेल रखे हैं इसने भैया, 3 मैचेस खेले हैं, ओवर 1 और विकेट 0। तो इसने ना रन्स करे हैं ना ओवर्स करे हैं, तो इसे आप ड्रॉप कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। टॉड डेवी की अगर आप बात करो, सिलेक्शन इस प्लेयर की भी कम है, 5 मैचेस में 56 रन, एवरेज 28, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ 2 ही मुकाबलों में इसकी बैटिंग आई थी। अब 28 क्यों है कि एक मुकाबले में हाईएस्ट स्कोर इसका 30 भी रहा था। ओवर 11 विकेट 7, अगर आप देखोगे तो ओवर्स भी इसने बहुत बढ़िया करवाए हैं, उस हिसाब से ये प्लेयर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आराम से ट्राई कर सकते हो। उसके बाद मैड्रिड सीसी की अगर हम बात करें, अब्दुल हकीम की सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है क्योंकि इसने ओवर्स अपने कंप्लीट करवाए हैं। T20 में 29.3, मतलब मानकर चलो 30 ओवर्स करवाए हैं, 3 विकेट चटकाई हैं। विकेट्स इतनी बढ़िया नहीं चटकाई हैं, बट स्टिल आपको ओवर कंप्लीट करवा कर देकर गया है, उस हिसाब से अगर आप देखो तो आप आराम से ट्राई कर सकते हो इस प्लेयर को। उसके बाद गैलीलो की अगर हम बात करें, 3 मैचेस में 43 रन, ओवर 5.3, विकेट 3 और 3 विकेट हॉल एक बार। अब एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये जो प्लेयर है इसने स्पेन T10 खेला हुआ है, ठीक है। वो जो मैं आपको बता रहा था अभी स्टार्टिंग में कि 2020 में एक स्पेन T10 regional league हुई थी, वहाँ पर ये खेला था और कहीं पर stats नहीं मिलेंगे आपको। 3 मैचेस में इसने 43 रन करे, एक मुकाबले में 35 रन करे थे, चौथे नंबर पर आया था, दूसरा मुकाबला था वो। और उसी मुकाबले में और एक मुकाबले में इसने 3 विकेट चटकाई। नॉर्मली हर एक मुकाबले में बॉलिंग करवा रहा था, बट एक ही मुकाबले में 3 विकेट चटकाई थी और वहीं पर 3 विकेट हॉल चटकाया था। तो ये चीज़ ध्यान रखना कि ये प्लेयर आपके लिए बढ़िया हो सकता है, आप आराम से ट्राई कर सकते हो इस प्लेयर को। फिर उसके बाद बैटिंग सेक्शन में इमरान सिद्दीक को ड्रॉप करना नहीं करना आपके ऊपर है, अभी के लिए इसके stats हैं नहीं, कहीं पर भी नहीं मिलेंगे, पर सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है, उस हिसाब से तो ये प्लेयर ना खेले तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, जिससे हमारी प्रॉब्लम थोड़ी सी सॉर्ट आउट हो जाएगी। जॉन वुडवार्ड की अगर हम बात करें, 10 मैचेस में 174 रन, 8 मैचेस में 126 रन कर रखे हैं। ऑब्वियस सी चॉइस है कि इस प्लेयर को पिक करोगे। ओवर 13 विकेट 4, तो उस हिसाब से मैंने तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी इसे दे रखी है। डेविड की अगर आप बात करो, right hand batsman, right arm medium fast bowler, 4 matches में 26 रन, एक T20 का मुकाबला खेला उसमें 12 रन करे हैं। Harry Young left hand batsman, right arm medium fast bowler, 13 matches में रन अगर आप देखो 238, विकेट 0, 7 मैचेस में 60 रन, एवरेज 14 की है, स्ट्राइक रेट 52 और हाईएस्ट स्कोर 27। बढ़िया प्लेयर है, आराम से ट्राई कर सकते हो हैरी यंग। और यहाँ पर अभी के लिए 2 प्लेयर जो मैंने ट्राई करे थे वो जॉन, तीसरा अभी के लिए मैंने इमरान सिद्दीक रखा हुआ है, बट आप सामने वाली टीम का ही प्लेयर रख सकते हो जो मैंने आपको बताया है। एक बार मैं आपको दोबारा बताता हूँ। हाँ, फिलिप की मैं बात कर रहा हूँ, फिलिप रख सकते हो या नहीं तो अगर डेविड होता ना यहाँ पर तो मैं डेविड को ज़रूर रखता, या तो फिर मैं जो वाइट हेड को रखूँगा, इन दोनों में से कोई एक। ये मैं कह रहा था जेम्स डेविस होता तो इस प्लेयर को मैं पक्का रखता, पर वो ऑलराउंडिंग सेक्शन में तो पिक कर नहीं सकता हूँ मैं। उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पर डैनियल वॉकर 3 मैचेस में 36 रन, एवरेज 18, स्ट्राइक रेट की अगर आप बात करो तो 87। परफॉर्मेंस इतनी ज़्यादा बढ़िया रही नहीं है इस प्लेयर की, 3 मैचेस में सिर्फ और सिर्फ 36 ही रन कर रखे हैं। रहील की अगर आप बात करो, ऑब्वियस सी चॉइस है, बहुत ज़्यादा रन कर रखे हैं, 4 मैचेस में 128, average 64, strike rate 162, highest score 46, over 12, wicket 0। Main problem क्या है कि विकेट नहीं चटका कर देकर गया, बट रन्स बहुत बढ़िया कर कर देकर गया, आराम से ट्राई कर सकते हो इस प्लेयर को। लुइस क्लार्क 2 मैचेस में रन्स 2 और स्ट्राइक रेट 50 की है, ओवर इसने करे नहीं है। जेम्स और विक्टर के stats नहीं मिले हैं, सिर्फ और सिर्फ बॉलिंग डिपार्टमेंट इन दोनों के stats नहीं मिले, बट जेम्स की सिलेक्शन अभी भी बहुत ज़्यादा है। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी टीम डिस्कस कर लेंगे, अपडेट आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको टेलीग्राम पर जुड़ना है। अब अगर आप देखो आपके पास प्लेयर्स कौन कौन से हैं, किन किन प्लेयर्स को आप ट्राई कर सकते हो, किन किन प्लेयर्स को आप ड्रॉप कर सकते हो। ए हकीम सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है, इसने ओवर्स अपने कंप्लीट करवाए हैं, उस हिसाब से अगर आप देखो तो बहुत बढ़िया पिक है, बट अभी के लिए मैं आर एबॉट और जी फ्लेंसन। अगर ये दोनों खेल जाते हैं, दोनों के दोनों के साथ जाऊंगा मैं, यही टीम रहेगी अगर ये सारे के सारे प्लेयर खेल जाते हैं। ए हकीम एक सेफ पिक रहेगा क्योंकि अभी के लिए स्मॉल लीग में सबके सब ए हकीम को लेकर आने वाले हैं। यहाँ पर जे वुडवार्ड को पिक करा है, आई सिद्दिक ड्रॉप कर सकते हो मेरे हिसाब से तो, और इसकी जगह आप अगर पी टाउनसेंड को रखना चाहते हो या नहीं तो जे वाइट हेड ज़्यादा सेफ रहेगा अभी के लिए, या तो मतलब जैसे मैंने आपको बताया था पी टाउनसेंड, क्योंकि इसके stats हमारे पास हैं थोड़े से, तो उस हिसाब से ये प्लेयर हमें पता है कि ODD में बढ़िया परफॉर्म कर कर आया है। बट जे वाइट हेड किसी के पास stats नहीं है और अगर ये प्लेयर खेल जाता है तो मैं शायद ट्राई करूँगा कि मैं जे वाइट हेड को ट्राई करूँ। अभी के लिए मैं पी टाउनसेंड को रखने वाला हूँ। और तीसरा ऑप्शन जो है वो हैरी यंग। हैरी यंग के stats बहुत बढ़िया हैं, T20 में इसने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है, इसीलिए मैंने अभी के लिए जे मतलब हैरी यंग को रखा हुआ है। एम हार्वी कैप्टनसी बहुत ज़्यादा है इस प्लेयर की। मैंने स्पेन रीजनल T10 के stats नहीं इकट्ठे करे थे इसके, अभी के लिए मैं आपको करके ना टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दूंगा कि जो तीन मुकाबले जहां पर इसने बैटिंग करी थी वहां पर क्या करा था। वैसे रन इसने बढ़िया करे थे मुझे याद है, बॉलिंग भी ये करवाता है। ए रिले आपके पास है, अभी के लिए मैंने सिर्फ और सिर्फ इन दोनों प्लेयर्स को पिक करा है। एस पाइपर को स्टार्टिंग में पिक करा था बट ड्रॉप करना पड़ा क्योंकि मुझे आर शफीक को रखना था, ठीक है, आर शफीक को मैं रख नहीं पाया था। उसके बाद अगर आप देखो तो जे डेविस जैसे मैंने आपको बताया अगर ये प्लेयर खेल जाता है आप ट्राई कर सकते हो इस प्लेयर को, एक बढ़िया पिक है आपके लिए। एक मुकाबले में 18 रन कर रखे हैं और उस हिसाब से अगर आप देखोगे तो एवरेज इसकी 18 की हो जाती है और बैटिंग अगर ये ऊपर करने आ जाता है फिर तो और भी खास प्लेयर हो जाएगा। और ए एपलिन का भी एक रिस्की पिक आपके लिए रहने वाला है, ग्रैंड लीग में आराम से ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में आर शफीक, we किंगमा, उसके बाद अगर आप देखो तो जे क्यूएन और टी डेवी, ये चार प्लेयर्स मैंने पिक कर रखे हैं। क्यूएन को आप कैप्टेंसी वाइस कैप्टेंसी दे सकते हो जैसे मैंने आपको बताया अभी के लिए। यहाँ पर अभी मैंने क्या कर रखा है, आर शफीक को नहीं देकर यहाँ पर वी किंगमा को कैप्टेंसी दे रखी है। वी किंगमा को ड्रॉप भी करना चाहते हो कर सकते हो, उसमें आर शफीक को एज अ कैप्टन दे सकते हो। और वाइस कैप्टेंसी जे वुडवार्ड को दे रखी है। वाइस कैप्टेंसी अगर आप देखो तो अभी के लिए ए रिले की सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है, एम हार्वी की as a captain vice captain selection बहुत ज़्यादा है और यहाँ पर पी टाउनसेंड की कैप्टन वाइस कैप्टनसी की सिलेक्शन ज़्यादा है। अभी के लिए मैंने सिर्फ और सिर्फ एज अ नॉर्मल प्लेयर रखा हुआ है, P Townsend as a important player या एज अ मतलब कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं रखा हुआ है। पी टाउनसेंड के भी मैं stats एक बार देख लूँगा वहाँ पर, क्या बोलते हैं, स्पेन T10 regional league में वैसे खेला नहीं था जहाँ तक मुझे याद है, बट स्टिल जो stats अभी के लिए इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं उस हिसाब से तो पी टाउनसेंड एक नॉर्मल प्लेयर ही आपको देखने को मिलेगा। और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी मेरी तो अभी के लिए यही है, अगर कुछ चेंजेस होते हैं टीम में तो वो मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दूंगा। टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको टेलीग्राम पर जुड़ना है। सबसे पहली team A Riley as a captain, M Harvey as a vice captain, I Siddique, J Woodward, उसके बाद P Townsend, A Hakim, J Ur Rahman, A Aplin, फिर उसके बाद are Shafiq, L Clark और जे बेंटली। पूरी की पूरी टीम आपके लिए स्मॉल ग्रैंड लीग और ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। अपडेट आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको टेलीग्राम पर जुड़ना है। दूसरी टीम की अगर आप बात करो, we Kingma as a captain और वाइस कैप्टनसी जे वुडवार्ड, फिर उसके बाद are Abbott, फिर उसके बाद जी फ्लेंसन आपके पास है, एच यंग, पी टाउनसेंड, उसके बाद एम हार्वी, ए रियले, उसके बाद अगर आप देखो are Shafiq, J Quinton और टॉड डेवी। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small league small grand league favourable team है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी बदल सकते हो, जैसे मैंने आपको बताया are Shafiq एक बहुत बढ़िया पिक है, जे क्विंटन एक बहुत बढ़िया पिक है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए। एम हार्वी के स्पेन रीजनल T10 के stats मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, उस हिसाब से आपको और भी पता लग जाएगा कि इसे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देनी है या नहीं देनी है। अपडेट आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर।